आजब बिल्लाहिमने शेटवानिर राजीम बिसमिल्लाहिर रह्मानिर रहीम असलाम अलेकुम वेलकम तो लावल अप इंग्लिश लर्निंग तो डेवी सोल्व दा एक्साइज ओफिंट नमबर सिक्स एंड विच इस अबाउट बी उनेस्ट इसमें हमने क्या पर था क्लीम और आसिम की स्टोरी पड़ी थी इसमें दो फ्रेंड थे जिसमें हमने स्टोरी पड़ी के एक फ्रेंड का जो कलर बोक्स है बाई मिस्टेक दू कम्यूनिकेशन औरल कम्यूनिकेशन औरल स्पीक वर्बल जो जबानी की जाती है कम्यूनिकेशन बातचीत बैसिकली कम्यूनिकेशन होता क्या है जब हम किसी से कुनेक्ट हो जाते हैं हमारा कुनेक्शन जुटता है हम अपनी बात किसी दूसरे तक कन्वे कर देना यह क्या क अनिशियल कौन से होती है start वाली sounds होती है और final जो last पे sound आती है उनको final sounds कहा जाता है start वाली sound को initial कहा जाता है read the words loud नीचे words दिये गी है इन्हें देखते हैं जो सबसे पहले same beginning sounds मतलब बताया जा रहा है कि जैसे फुल जो पहला full line है इनकी क्या है start पे same sounds है beginning जैसे देखे P से start किया गया है next भी P से और next letter भी क्या है first P है मतलब P है तो इनकी beginning sound क्या होगी same होगी जैसे pencil pen pet next है C है और यहां पे CL यहां पे CL और CL letters हैं तो यह क्या होगा clock cloud clap next देख लेते हैं FL यहां पे भी FL और यहां पे भी FL same letters है तो flag, floor, floor अब यह क्या थी same beginning sounds थी अब same ending sound होगी जिसे हम initial sounds भी कहते हैं इनको initial sounds कहते है beginning को और last वाली जो के ending sound होते हैं इनको हम final sounds भी कहते हैं अब ending पे क्या होगा ER यहां पे भी ER यहां पे भी ER तो इनकी sound क्या आजेगी जैसे same letter है तो sound भी क्या आएगी last से same sound आएगी mother, brother, sister mistake, lake, beg क्योंकि तिनों word के last पे k, e यहां पे भी k, e और इधर भी k, e है next है king, ring, bring क्योंकि इन सब पे यहां पे three letters same है ing है, सब के last पे ing है तो king, ring, bring same sounds आजेंगी next है read the given words with the same beginning or ending sounds, think one more word that has the same ending sounds यहां पे कुछ words लिखे गए है word with same beginning sound यहां पे हम क्या करेंगे, जो start होगा initial होगा, वो same letter से लेंगे, और यहां पे क्या होगा same letter ending वाला same होगा यहां पे m, a, t, e, m से word लिया गया mat, तो मैंने क्या लिखा, moon, bag, bus, net, new, light, lime, इसी तरह जैसे हम जैसे जैसे आगे जाते जाएंगे तो हम same sounds लेते जाएंगे draining, goat, sun, sea अब इस कॉलम में हमने क्या करना है जो ending sounds होगी, वो same लेनी है जैसे के ending sound पे m है तो हमारा last पे m आना चाहिए him, team, आगे tap, captain, fan, pencil, angel, evening, bag, यहां पे जी है लास्ट पे तो इतर भी हमने जी लिखा less और pass तो हमने क्या कि लास्ट वाले sounds सेम लिए हैं next है learning to speak, read the given routine grids and social courtesies and practice them basically बच्चों के लिए यहां पे डायलोग दिया जाता है जिसे बच्चे क्लास में क्या करते हैं two students लेके, एक बच्चा एक डायलोग बोलता है दूसरे के डायलोग बोलता है इस तरह इसे बच्चों की practice करवाई जाती है जैसे हमारे पास यहां पे लिन्डा और अस्मा two characters हैं, एक बच्चे को हम लिन्डा के डायलोग दे सकते हैं दूसरे को अस्मा के यहां पे लास्ट पे भी अस्मा ही है लेकिन mistakes होगी हुए है पे spelling में start करते हैं डायलोग लिन्डा hello, how are you इन्हें हम greeting words भी कहते हैं ठीक है greetings sentences जो के हम जब किसी से मोलते हैं जैसे इसलाम लेना, यह क्या greeting वगारा welcome कहना यह भी greeting में आता है अस्मा है I am fine, thank you अब उसने कहा, आपका क्या हाल है अब अस्मा ने कहा, मैं ठीक हूँ आपको पूछने का शुक्रिया अब लिन्डा ने क्या कहा, what are you doing these days, का आप इन दोनों क्या कर रही है अस्मा ने कहा, I am busy preparing for my exam कहरें कि मैं अपने पेपरों की त्यारी करने इत्यारी में मसरूफ हूँ लिन्डा ने कहा, best of luck for your exams अब उसे best wishes दे रही है कि उसके पेपरों के लिए, अब अस्मा thank you very much, अब उसने उसका शुक्रिया अदा किया, इसी तरह हमने क्लास में बच्चों के डायलोग्स की practice करवानी है नेचे की दिया गया है, read the given dialogue and introduce yourself and your friends इसी तरह हमने क्या करना है, बच्चों को कहें को खुद को introduce करवाएं self introduce में बच्चे अपना name बताएं, father name बताएं अपना class में बताएं, वो कौन से school जाते हैं और class grade बगारा, four five lines enough होंगी इसमें next reading and critical thinking जिसमें answer को जाना है, first है where were asim and clean sitting ये दोनों कहां बैठे हुए थे they were sitting in the class दोनों कहां बैठे हुए थे, class में बैठे हुए थे यहां भी हम they were भी कर सकते हैं यहां पि हम asim and clean were sitting भी कर सकते हैं, next है who had colorful erasers and beautiful pencils कि किसके पास थे, हम कहेंगे asim हम इदे लिखे देंगे asim बाकि हमारा question ही आजएगा asim had colorful erasers and beautiful pencils next है which thing clean what home by mistake गलती से clean कौन सी चीज़ घर में ले आया था clean what asim's pencil box to home by mistake कि वो गलती से क्या ले आया था asim का pencil box ले आया था next है look at the picture read the sentences about it यहां पे देखे तस्वीर दिखाईगी है इसमें हम बच्चों से सबसे पहले question करेंगे बच्चों आपको सबको क्या क्या इसमें नजर आ रहा है यहां पे blackboard है clock है यहां पे teacher table भी है उसकी उपर map पढ़ा हुआ है यहां पे chairs tables वगारा पढ़े हुए है तो देखें यहां पे first sentence लिखा गया there is a blackboard in the classroom ऐसे ही है there are many chairs in the classroom ठीक है यहां पे chairs भी काफी जएदा है इसी तरह कहा गया है select some common classroom objects from the picture कह रहे हैं इस class में से कुछ और objects देखे then write two sentences about them in your notebook जैसे हम इदर लिख सकते हैं there is a clock यहां पे एक clock है in the classroom के classroom में एक clock भी है there is a teacher table in the classroom हम यह भी कह सकते हैं many tables in the classroom there is a word map in the classroom there is a board chalk भी यहां पे पढ़ा हुआ देस्टर पढ़ा हुआ इसके about हम बहुत से और sentences बना सकते हैं next we are filling the blanks हमने इसको पढ़ते जाना है जो correct होगा उसको टिक पी करना है और फिलिंग दा ब्लैंक पे लिखना भी है जैसे asim and clean clean were waiting for their dash वो दोनों किसका इंतजार कर रहे थे mother teacher father या uncle तो teacher का teacher के उपर टिक कर देंगे और इसे हम यहां पर right भी कर देंगे next हमारा है asim and clean were showing each other there dash color pencil and other things वो एक दूसरे को क्या अपना चीज़े कौन सी दिखा रहे थे eraser ठीक है इसमें eraser को टिक कर देंगे what was in clean's bag schools bag dash वो क्या चीज़ ले आए था अपने साथ ठीक है यहां पर लिख देंगे pencil box टिक कर देंगे यहां पर right भी कर देंगे the story is about यह story किसके बारे में थी ठीक है honesty के बारे में थी क्योंके last पर आके क्या किया था उसने उसका pencil प्रेफरेंड का pencil box वापिस कार दिया था जो कि इमानदारी की story है इमानदारी के बारे में यह सार लिखा गया है next language focus vocabulary building के लिए कुछ words दिया जाते हैं बचे जिनके meaning करते हैं सबसे पहले है together जिसका meaning अकटे होना है जिसे हम कहते है with each other जिसका basically यही मतलब बता है अकटे होके बैठना ठीक है without के बगएर permission इजाज़त इजाज़त के बगएर without asking के बगएर पूछे आगे है honesty इमानदारी जिसे कहा जाता है the quality of being truthful हमेशा सच बोलना भी क्या कहलाता है इमानदारी कहलाता है mistake गलती होना something do you wrong without knowing ऐसी गलती हो जाना हमसे जिसे हम खुद नहीं करते हैं अनजाने से हमसे हो जाती है उसे हम mistake कहते हैं ठीक है अब next है circle the classroom atoms only classroom में जो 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 सी चीज़े पाई जती है उसे circle करें anges जुक्यों को मैंने किया है यहां पे क्लास्रों में में यह क्लास्रों में होते हैं जैसे पे ग्रूप वगारा में by्लॉक्स होते हैं बचों को बचों के लिए इसे कर दिया यह ay Planning opinion है नीफ को circle कर दिया है नेशना है think about and write three objects relate to the classroom and home write them in the correct boxes यहां पे classroom में जो जो चीज़े पाई जाती है वो लिखनी है यहां पे जो घरों में चीज़े पाई जाती है वो लिखनी है जैसे यहां पे लिखना है white board है black board भी लिख सकते हैं और आप board mark लिख सकते हैं chalk, duster, यहां पे cheers, tables, book bag, students कुछ भी आप लिख सकते हैं जो classroom में object वगरा होते हैं charts होते हैं next house का बताएंगे bed है, गरों में cheers भी होती है furniture लिख है, tv, lcd, led और भी यहां पे बच्चों से पूछें कि उनके गर में और कौन सी चीज़ है वो सब यहां पे write कर सकते हैं next is learning to spell, read and write one side words in the shape books that fits यहां पे words दिये जाते हैं जिनको हमने उनकी shapes के according fit करना होता books में जैसे कि सबसे पहले मैंने लिखा going तो going last word है, इस तरह हमारी सबसे first प्यार है क्यूंकि जो लिखा जाता है उसकी shape थोड़ी सी लंबी होती है और नीचे की तरफ को write की जाती है इसलिए इसमें going आजेगा next six है, फिर help है yellow and let लिख दिये गे है next है fill in the missing letters to complete the words यहां पे कुछ missing letters होते हैं जो एतने एक letter add करने से पुरा word complete हो जाता है जैसे के सबसे पहले है erasers next है stationary honesty mistake praise realize यहां पे one one letter add करने से हमारा word complete हो जाता है next ग्राम में है masculine and feminine जिसे MFB कहा जाता है read of following masculine and feminine read me blog को पढ़ लेते हैं announce that refers to a male is masculine के लाते है जो male से relate होते है उन्हें masculine कहा जाता है जैसे father, son, brother announce that refers to a female is feminine for example mother जैसे इस तरफ के masculine दिये गे हैं यहां पे feminine दिये गे हैं अब देखे brother, uncle, father इन सब का relate किसे है एक male से है ठीक है male से relate होते हैं तो यह सब क्या होंगे masculine इसी तरह feminine के जैसे देख लेते है sister, aunt, mother, princess यह सब क्या है feminine है क्योंकि यह female से relate है इसी तरह next है choose and write words in the correct boxes यहां पे देखे nephew, grandfather, daughter star, woman next grandmother son, madam, niece and man दिये गे हैं इनको हमने क्या करना है इसमें से देखते हुए masculine को masculine blocks में लिखेंगे feminine को feminine में लिखेंगे nephew, man grandfather यह सब किसमें आजेंगे masculine में आजेंगे feminine में niece, woman grandmother और madam इसी तरह इनके इस तरफी आजेंगे इसी तरह masculine जैसे nephew है तो इसका feminine क्या होगा niece होगा man का woman होगा grandfather का grandmother होगा sir का madam होगा next है पर नाउन read the following sentences read me blog को पढ़ लेते हैं the word use in place of noun is called pronoun इसी तरह है जो के noun की जगा ऐसे वर्ड जो के noun की जगा use होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं pronoun कहते हैं और pronoun में होते हैं I, we, you, he, she, it and they are pronouns इन सब को हम क्या कहते हैं pronoun कहते हैं अब देखे Ben लिखा गया है Ben यहां पर नेम है naming words naming words are called noun तो जितने भी इस दुनिया में इस पूरी universe में नाम है उन सब को हम क्या गएंगे noun और उनकी जगा जो instead जगा जगा जो भी word use होते हैं उनको क्या कहते हैं pronoun जैसे यहां पर बैन है Ben यहां पर noun है Ben is in class two अब इसका pronoun हो क्या होगा क्योंकि यह एक mail है तो mail के लिए हम क्या use करते हैं he तो he यहां पर क्या होगा बिल्कुल he क्या होगा pronoun होगा he is an honest boy Ben and Asim जब हम two persons की बात करें यह two से ज्यादा की बात करें उनका pronoun क्या होता है they Ben and Asim are friends यह दोनों दोस्त है they are classmates यह दोनों हम जमात है यहां पर दे क्या है pronoun है my mother my mother यहां पर noun है is a doctor के मेरी मदर क्या है doctor है अब my mother का relate किसे है female से है तो female के लिए हम क्या use करते है she इसी तरह किसी यहां पर गल का नेम होता तो भी क्या आता she आता she helps me in my studies को वो मेरी study में मदर्द करती है तो she यहां पर क्या है pronoun है इसी तरह noun और pronoun के about अलाग से वीडियो अपलोड है वो आप जाके देख सकते है इस तरह है rewrite the paragraph changing the colored noun into pronouns in your notebook यहां पर देखें जो colorful लिखा गया यह noun है हमने इनको पुरा noun में convert करना है asim has a new eraser the eraser is colorful अब eraser हो गया यहां फिर कोई भी animal की जब हम बात करें उसका pronoun हम क्या यूज करते है it ठीक है asim likes the eraser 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 की जगा हम it use करेंग asim likes it आगे है asim asim जब 2% की बात हो या 2 से ज़्यादा की तो हम क्या लिखते है they they are friends asim and klim sit together in the classroom miss asma is their class teacher ठीक है अब क्या है miss sorry miss aamna miss aamna is their class teacher अब miss aamna एक female है तो female के हम क्या यूज करते है she she is a nice teacher इसी तरह यह सब जो भी noun है उनको हमने pronoun में convert किया next articles है articles भी two types के होते है indefinite और indefinite यहां पे हम किसका पढ़े है a और n का पढ़ने लगे है read me blog को पढ़ लेते है plural nouns do not take indefinite articles a और n अब a और n कौन से होते है indefinite होते है जो दा होता है वो indefinite है और वो definite है ठीक है read the following sentences है यहां पे हम देखते है articles को देखते है हमें पता है जो के vowel words होते है a, a, e, i, o, u उनसे पहले हम क्या लिखते है n लिखते हैं अगर कोई भी words में आ जाए बाकिन साथ हम a लिखते है there is a glass on the table I have pants देखें अब देखें basically हमने difference का बताना है जब हम ज़्यदा चीज़ों की बात करें जैसे यहां पे अभी हमने बात की के plural nouns को होते है उनके साथ हम a और an नहीं write करते I have pants ठीक है I have pants कहा गया ज़्यदा की बात है इसलिए हम ना a लगाएंगे ना ही an ठीक है यहां पे देखें अड़ एड़ अड़ एरपोर्ट ठीक है अब देखें अड़ अड़ प्लेंज तो हमने इससे पहले a और an नहीं write किया claim is playing with a twi car a twi car एक twi car की बात हो रही है तो a लगाया cream is playing with twice तो हम सिफ twice लिखेंगे a और an नहीं write करेंगे क्योंके twice क्या है ज्यादा की बात होगी ज्यादा जब चीज़ों की बात करेंगे तो हम a और an नहीं write करेंगे असिम है जा स्टोरी बुक एक स्टोरी बुक की बात हो रही है तो हमने आ लगा दिया असिम है स्टोरी बुक्स तो हम a और an नहीं लिखेंगे next up put articles are an where needed and rewrite the sentences तो हम लिखेंगे amna is eating an orange next writing learning to write look at the pictures below and list down the classroom objects यहां पर हमने देखने है classroom objects कौन-कौन से हैं हमने देखते हुए इस तरफ राइट कर देने सबसे पहले यहां पर देखें क्या है यहां पर मैंने सबसे पहले लिखा blackboard यहां पर blackboard दिखाया गया यहां पर लिख दिया blackboard next chair यह भी classroom में होती है वह लिख दिया eraser यह भी classroom में होती है scale यह भी होती है sharpener लिख और pen लिख और इसके बाद यह classroom में होता है word map भी होता है लेकिन अब यहां पर six था तो हमने यहां पर उतने ही write कार दिया यहां पर ठीक है जितने उन्हें ब्लोक्स बना है next रहा है writer sentence for each picture using action and describing words यहां पर देखें क्या हो रहा है एक boy है ऐसे लग रहा है सोने की try कर रहा है There is a boy यहां पर लरका है he is trying to sleep जो के सोने की कोशिश कर रहा है यहां पर एक boy है तस्वीर बना रहा है beer की तो हम लिख देंगे there is a boy ही इस पेटिंगा beer को एक rich की तस्वीर बना रहा है इसी तरह creative writing what would you do if you are in claim's place write five lines in your notebook इसको देख लेते हैं हिहां पे लिखा गया है if अगर I were in claim's place अगर मैं claim की जगा होता I would go तो मैं जाता to my mother मैं अपनी मां के पास जाता है एंड टेल हार उसे बताता दा ट्रू स्टोरी जो सही स्टोरी थी मैं उन्हें बताता दा नेक्स दे और अगले दिन आई वूड लाइक मैं पसंद करता है रिटन वापिस करना दा कलर पैंसिल ट्वीट्स ओरनर पर ये जिसकी कलर पैंसिल थी मैं उसको जाके वापिस कर देता इसी के साथ हमारी इस चेप्टर की रिडिंग कम्प्लीट होती है एक्सरसाइज और रिडिंग दोनों कम्प्लीट होगी है